मेरा घर मेरा महल है और मेरे अपने महल में मैं जो चाहे कर सकता हूँ और कोई भी इंटरफेयर नहीं कर सकता। मैं अपनी भावनाओं को छुपा सकता हूँ ताकि किसी को भी पता ना चल सके। बाइलंग अभी भी डिप्रेस्ड होके ये सब सोच रहा होता है। तभी उसके घर की बेल बजती है। वो जाके देखता है तो जिनशन है और वो सोचता है, जब तक कोई अंदर घुसने की कोशिश न करे, मुझे क्या करना चाहिए? क्या मैं उसे अंदर आने दूँ या फिर मैं उसे जाने दूँ? और वो डोर को ओपन कर देता है। फिर कहानी प्रेजेंट में आती है। दोनों साथ में डिनर कर रहे होते हैं। जिनशन पूछता है, तुम्हें कुकिंग करना बहुत पसंद है ना? बाइलंग कहता है, मुझे इतना अच्छा भी नहीं आता। जिनशन कहता है, लेकिन तुम इसमें बहुत अच्छे हो। बाइलंग कहता है, थैंक यू. शुरुआत में मैं बस ये चाहता था कि मेरी बहन हेल्दी खाना खाए और फिर ग्रेजुएशन के बाद मुझे कोई आइडिया नहीं था कि क्या करना है। तो उसने सजेस्ट किया, क्यों ना एक रेस्टोरेंट खोला जाए। मैंने इसके बारे में सोचा, मज़ेदार लगा। हर रात मेरे साथ खाने के लिए कोई होगा। ग्रेट, राइट? जिनशन कहता है, लेकिन अब तुम्हारा शेड्यूल तो सब गड़बड़ है। बाइलंग कहता है, मुझे इसकी आदत है, घर पहुंचने के बाद भी मैं सोता नहीं हूँ। जिनशन पूछता है, तो तुम्हें अनिद्रा का रोग है? बाइलंग कहता है, नहीं ये अनिद्रा नहीं है, बस कई बार मुझे अच्छा नींद नहीं आता। क्या तुम भूखे हो? मैं तुम्हारे लिए और भी बना के लाता हूँ। और वो उठ के जाने लगता है। जिनशन उसका हाथ पकड़ लेता है और कहता है, मैं ठीक हूँ। बाइलंग कहता है, तो मैं पानी लेके आता हूँ। जिनशन पूछता है, तो तुम रेगुलरली स्लीपिंग पिल्स लेते हो? बाइलंग कहता है, मैं उसमें एडिक्टेड नहीं हूँ, बस जब मुझे नींद आने में परेशानी होती है, लेकिन चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, मैं रात को सीधे सोता हूँ। जिनशन पूछता है, तो तुम्हें नींद आने में परेशानी कब होती है? बाइलंग कहता है, जब मैंने इनफ ड्रिंक नहीं किया होता। कम ऑन, तुम्हें लगता है कि जिन लोगों का भी रेस्टोरेंट है वो शराबी होते हैं, राइट? मेरे लिए ड्रिंक करना एटमॉस्फेयर बनाना है, ये रिलैक्सिंग के लिए है, ओके? तुम काफी चिंतित लग रहे हो, क्या डेंटिस्ट होना बहुत स्ट्रेसफुल होता है? जिनशन कहता है, नहीं। बाइलंग पूछता है, नहीं? फिर उसे अपनी तरफ करके कहता है, तो फिर मैं तुम्हें एक क्वेश्चन पूछता हूँ, मीडियम रेयर स्टिक और मीडियम वेल स्टिक एक दूसरे से कभी भी बात क्यों नहीं करते? जिनशन कहता है, क्योंकि वो एक दूसरे को अच्छी तरह से नहीं जानते। बाइलंग कहता है, नहीं, स्टिक्स बात नहीं कर सकते, तुम्हारे नॉलेज को टेस्ट कर रहा था। तुम्हें लगता है कि मजाक असंतोषजनक है? एक और कहता हूँ। और वो फिर से एक जोक सुनाने लगता है। जिनशन उसी को देख रहा होता है जैसे वो बाइलंग में ही खो गया है। फिर बाइलंग कहता है, तुम जब हंसते हो तो अच्छे दिखते हो, तुम्हें और भी ज्यादा हंसना चाहिए, तुम्हारा चेहरा हमेशा इतना सीरियस होता है। जिनशन कहता है, मैं तुम्हारे जोक पे हंस रहा हूँ। बाइलंग कहता है, ओके अब तुम्हारी बारी, तुम एक जोक बोलो। मेन कैरेक्टर मिंग होना चाहिए, इजी नहीं है, है ना?
फिर कहता है, कम ऑन, मैं वेट कर रहा हूँ, जोक बोलो। जिनशन कहता है, मैं बाथरूम जा रहा हूँ। बाइलैंग पूछता है, जोक सुनाने से बचने की कोशिश कर रहे हो? जिनशन कहता है, नहीं, और बाथरूम चला जाता है। बाइलैंग कहता है, मुझे निराश मत करना, याद रहे कि मेन कैरेक्टर मिंग होना चाहिए। जिनशन बाथरूम में बैठ के एक जोक प्रिपेयर करने लगता है। फिर जब वो जोक प्रिपेयर करके बाथरूम से बाहर निकलता है तो देखता है बाइलैंग बैठे बैठे सो गया है। जिनशन आके उसे बुलाता है और कहता है, शायद तुम्हें सो जाना चाहिए, मैं इसे किसी और दिन के लिए सेव करके रखता हूँ। बाइलैंग कहता है, नहीं उसकी ज़रूरत नहीं है, मैं कितनी देर से वेट कर रहा हूँ, कम ऑन मैं रेडी हूँ। जिनशन कहता है, तो फिर मैं कहता हूँ। फिर वो जोक बोलना स्टार्ट करता है और बाइलैंग जोक सुनते सुनते सोफे में ही सो जाता है। जिनशन एक चादर लाके उसे उड़ा देता है। फिर सोचता है, तुम्हारे पैनिक का कारण क्या है और तुम्हारा नींद न आना। फिर चादर को ठीक करने जाता है तो बाइलैंग उसका हाथ पकड़ लेता है और नींद में ही पैनिक होने लगता है और बड़बड़ाने लगता है कि मेरा वो मतलब नहीं था, मुझे माफ़ कर दो, और रोने लगता है। जिनशन उसे कंफर्ट करने की कोशिश करता है। फिर नेक्स्ट डे मॉर्निंग जब बाइलैंग की नींद टूटती है तब वो देखता है वो सोफे में ही अपने सब टेडीज के साथ सोया है। फिर चारों तरफ देखता है और कहता है, उसने फिर से मेरे लिए सारे लाइट्स को ऑफ कर दिया है। फिर एलेक्स और हेक्विन को रास्ते से जाता हुआ दिखाया जाता है। हेक्विन फोन पे अपनी मॉम से झगड़ रहा होता है। उसकी मॉम फोन काट देती है तो वो गुस्से में फोन को फेंक देता है। एलेक्स पूछता है, ये क्या कर रहे हो? और फोन को उठा के कहता है, ये फोन इनोसेंट है, इसे अपनी फोन पर निकालने का कोई मतलब नहीं है। हेक्विन कहता है, ये वो लोग हैं जो। फिर कहता है, तुम नहीं समझोगे। एलेक्स कहता है, बच्चे दूसरों से उसी तरह से बिहेव करो जैसा तुम उनसे अपने लिए चाहते हो। फिर हेक्विन फोन लेने जाता है तो एलेक्स नहीं देता। फिर हेक्विन थैंक यू कहता है तो एलेक्स फोन को दे देता है और कहता है, देखा ये इजी है। हेक्विन कहता है, और कपड़े और ये सब सामान के लिए भी थैंक्स, और दोनों चले जाते हैं। फिर डेंटल क्लिनिक का सीन दिखाया जाता है। रिसेप्शनिस्ट किसी से कहती है कि चीफ फिजिशियन पेशेंट नहीं देख पाएंगे। तभी वहाँ पे बाइलैंग आता है। वो रिसेप्शनिस्ट से पूछता है, चीफ फिजिशियन को क्या हुआ है? रिसेप्शनिस्ट कहती है, उनकी तबीयत आज ठीक नहीं है, शायद उन्हें बुखार है, उन्होंने घर जाने से भी मना कर दिया, उन्होंने ऊपर रहने की जिद की। फिर पूछती है, कोई बात है क्या? बाइलैंग कहता है, मैं जाके उन्हें चेक करता हूँ, और वो भाग के ऊपर चला जाता है और जिनशन से जाके पूछता है, क्या तुम ठीक हो? फिर उसका टेम्परेचर चेक करता है और कहता है, तुम्हें तो बुखार है। जिनशन पूछता है, तुम यहाँ पे क्यों हो? बाइलैंग कहता है, मैं तो तुम्हें पूछने आया था कि मिंग के साथ क्या हुआ, प्लस मैं तुम्हारे लिए लंच लाया हूँ तुम्हें थैंक्स कहने के लिए, लेकिन अब मैं तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाऊंगा। और उसे उठाता है।
जिनशन कहता है, एक मिनट रुको, मुझे डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। बाइलैंग कहता है, ज़रूरत है। जिनशन कहता है, बुखार एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है, मैं जानता हूँ क्योंकि मैं एक डॉक्टर हूँ। बाइलैंग कहता है, श्श, लेकिन तुम एक डेंटिस्ट हो, देखते हैं इंटरनल मेडिसिन के डॉक्टर क्या कहते हैं, चलो। फिर बाइलैंग जिनशन को लेके नीचे आता है और बाकी स्टाफ से कहता है, क्लिनिक अब तुम्हारे हाथों में है, मैं इसे डॉक्टर के पास ले जा रहा हूँ, अगर कुछ होगा तो मैं तुम लोगों को बता दूंगा, डोंट वरी, क्लिनिक का ख्याल रखना, ठीक है। बिग ए कहता है, हाँ नो प्रॉब्लम। बाइलैंग जिनशन को लेके वहाँ से चला जाता है। बाइलैंग एलेक्स को भी कॉल करके सब कुछ कहता है। एलेक्स कहता है, तुम्हारा डेंटिस्ट होना टफ है, तुम दोनों का बहुत स्पेशल पेशेंट डॉक्टर रिलेशनशिप है। फिर कहता है, ठीक है उसका ख्याल रखो, बाद में बात करेंगे, और कॉल को कट कर देता है। फिर बाकी स्टाफ से कहता है, बॉस आज बिजी है, तुम दोनों को ही ये करना होगा। दूसरा स्टाफ कहता है, क्या वो बिजी है या सिर्फ काम को स्किप कर दिया। फिर हेक्विन से कहता है, तुम्हें इसकी आदत पड़ जाएगी। तभी वहाँ पे हेक्विन की मॉम आती है और हेक्विन से कहती है, तुम अनबिलीवेबल हो। हेक्विन कहता है, मैं काम कर रहा हूँ। उसकी मॉम कहती है, ठीक है, मैं यहाँ तुम्हारे लिए आया हूँ, क्या तुम अब घर आओगे? देखो मेरी तरफ, भाग गए और ऐसी जगह पे काम कर रहे हो, लोगों को पता चलेगा तो वो क्या कहेंगे? ये पूरी तरह से तुम्हारे डैड को इफेक्ट करेगा, अपना सामान बांधो और चलो। हेक्विन कहता है, नहीं। उसकी मॉम कहती है, नहीं, तुम्हारे डैड ने तुम्हारे कार्ड को कैंसिल कर दिया है। हेक्विन कहता है, मैं ठीक हूँ, मैं खुद को सपोर्ट कर सकता हूँ, आप घर जा सकते हैं, और अंदर चला जाता है। उसकी मॉम पूछती है, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? एलेक्स हेक्विन की मॉम से कहता है, एक्सक्यूज मी, क्या मैं आपसे बात कर सकता हूँ? हेक्विन की मॉम पूछती है, हेक्विन टियान के बारे में? हेक्विन चुपके से उन दोनों को बातें करते हुए देखता है। फिर हेक्विन की मॉम एलेक्स से कहती है, ठीक है तो फिर मैं ये आप पे छोड़ता हूँ। और जाने से पहले हेक्विन से कहती है, मैं घर जा रही हूँ, और चली जाती है। फिर हेक्विन बाहर आता है। एलेक्स पूछता है, तुम वहाँ पे क्यों छुप रहे थे? हेक्विन पूछता है, मेरी मॉम कहाँ है? फिर पूछता है, उन्होंने मुझे रहने दिया? एलेक्स कहता है, हाँ तुम्हारी मॉम बहुत अच्छी है और विवेकशील भी है। हेक्विन कहता है, बकवास। फिर कहता है, रुको, क्या तुम दोनों ने किसी तरह की डील की है? तुम मेरी मॉम के लिए मुझ पर जासूसी कर रहे हो? सब बड़े सेम होते हैं। एलेक्स कहता है, मुझे लगता है कि तुम बहुत ज्यादा मूवीज देखते हो। मैंने तुमसे कहा था तुम लोगों से जैसा बिहेव करोगे वैसा ही तुम उनसे भी पाओगे। हेक्विन कहता है, तुमने वो पहले कहा था, वे ही गलत है, क्या तुमने वो मेरी मॉम से कहा? एलेक्स कहता है, किसी को तो कॉम्प्रोमाइज करने की जरूरत है।
हेक्विन कहता है तो मेरी मॉम ने मुझे रहने दिया, थैंक्स। एलेक्स कहता है, अगर तुम सच में मुझे थैंक्स कहना चाहते हो तो कड़ी मेहनत करो। हेक्विन कहता है, ओके, और जाने लगता है। एलेक्स कहता है, रुको। फिर पूछता है, तुमने अपने कपड़े के साथ क्या किया? शिष्टाचार इंसानों को बनाता है और उसके कपड़े को ठीक कर देता है। फिर कहता है, मैं तुम्हें सिखाता हूँ रेस्टोरेंट को कैसे ओपन करते हैं। हेक्विन कहता है, कॉपी दैट. एलेक्स कहता है, पहले सभी टेबल्स को पोंछ ले, और एलेक्स उसको सिखाने लगता है। फिर दिखाया जाता है बाइलेंग जिनशन को जिनशन के घर में ले आता है। फिर कहता है, मैं खाना वहाँ पे रख देता हूँ, तुम जब बेटर फील करोगे तब खा लेना। लेकिन जिनशन की तबीयत बहुत खराब होती है, वो लड़खड़ाने लगता है। बाइलेंग पूछता है, क्या तुम ठीक हो? फिर जाके उसको पकड़ लेता है। फिर जिनशन को उसके बेडरूम में ले जाता है। बेडरूम में जाके जिनशन सो जाता है। बाइलेंग कहता है, तुम थोड़ा सो लो, मैं बाहर हूँ, अगर तुम्हें किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे कहना। फिर बाइलेंग जिनशन के लिए खाना पकाता है और उसके रूम में ले जाता है। फिर कहता है, तुम्हें कुछ खाने की ज़रूरत है और मेडिसिन भी लेना है। जिनशन सोते हुए कहता है, मुझे भूख नहीं है। फिर बाइलेंग उसे ज़बरदस्ती जगाने लगता है और कहता है, तुम तो हमेशा अपने पेशेंट से कहते फिरते हो कि टाइम पे मेडिसिन लेने के लिए खुद की ही एडवाइस लो, और उसे किसी तरह से बिठाता है। जिनशन फिर से गिर जाता है। बाइलेंग उसे फिर से उठाता है और कहता है, अच्छे बच्चे बनो, ठीक है, बैठो और थोड़ा पोरिज खा लो, फिर तुम अपना मेडिसिन ले सकते हो, ओके? देखो तुम्हें कितना बुखार है। फिर जिनशन को पोरिज खिलाने जाता है, लेकिन जिनशन छोटे बच्चे की तरह जिद करता है कि नहीं खाएगा, और बाइलेंग भी उसे छोटे बच्चे की तरह बहला के थोड़ा सा पोरिज खिलाता है। जिनशन को वो अच्छा लगता है। फिर जब वो पोरिज खाने के लिए मुंह खोलता है, बाइलेंग चुपके से उसकी फोटो खींच लेता है, फिर फिर से उसे खिलाने लगता है। इधर एलेक्स हेक्विन को स्टोर रूम में लाता है। एलेक्स कहता है, ये स्टोर है, जो चीज़ हम यूजुअली यूज नहीं करते उसे यहाँ पे रखते हैं। हेक्विन पूछता है, तुम मुझे यहाँ पे क्यों लाए हो? फिर दोनों मिलके एक फोल्डिंग बेड को उतारता है और एलेक्स कहता है, तुम इस पे सो सकते हो। हेक्विन कहता है, मैं काउच पे ठीक हूँ। एलेक्स कहता है, ये ज़्यादा कंफर्टेबल है। तभी स्टोर रूम की वो लाइट फिर से बंद हो जाती है। हेक्विन पूछता है, लाइट चली गई क्या? एलेक्स कहता है, यहाँ का वायरिंग ऐसा ही है, हमेशा ऐसा होता रहता है। फिर वो दोनों मोबाइल की फ्लैश ऑन करते हैं। एलेक्स कुछ ढूंढ रहा होता है। फिर क्या किसी चीज से टकरा के हेक्विन गिरने वाला होता है और एलेक्स उसे पकड़ लेता है और फिर लाइट भी ऑन हो जाती है। एलेक्स पूछता है, क्या तुम ठीक हो? हेक्विन कहता है, मैं ठीक हूँ। फिर एलेक्स उसे एक एप्रन देता है और हेक्विन देखता है एलेक्स के हाथ में कट गया है और खून निकल रहा है। हेक्विन कहता है, तुम्हें ब्लीडिंग हो रहा है।
एलेक्स कहता है, ये सिर्फ एक स्क्रैच है। लेकिन हेक्विन जबरदस्ती उसे ले जाके उसके हाथों में दवाई लगा देता है। फिर कुछ सोचता है। एलेक्स पूछता है, तुम क्या सोच रहे हो? हेक्विन कहता है, मैंने तुम्हें किस किया था। एलेक्स कहता है, तुमने ऑलरेडी माफी मांग लिया है, फिर से ये सब क्यों बोल रहे हो? तुमने इसे बहुत सीरियसली ले लिया है, क्या वो तुम्हारा फर्स्ट किस था? हेक्विन कहता है, ऑफ कोर्स नॉट. एलेक्स कहता है, मतलब मैंने सही गेस किया था, चिंता मत करो, तुम्हारे पास अभी भी तुम्हारा फर्स्ट किस है। हेक्विन कहता है, लेकिन मैंने ऑलरेडी तुम्हारे साथ वो किया है। एलेक्स कहता है, अगर उसमें किसी तरह की इमोशन इन्वॉल्व ना हो, सिर्फ होठों का टच करना हो, तो वो काउंट नहीं होता। एक दिन तुम समझ जाओगे बच्चे। इधर बाइलैंग जब बाहर कुछ कर रहा होता है तो जिनशन उठ के बाहर आता है। बाइलैंग पूछता है, क्या तुम ठीक हो? जिनशन कहता है, मैं ठीक हूँ। बाइलैंग पूछता है, क्या करोगे? जिनशन कहता है, बाथरूम। लेकिन वो बाथरूम की जगह पे कहीं और पे घुस जाता है। बाइलैंग उसे बाथरूम तक पहुंचा देता है, फिर उसे वाइप करा देता है, उसका कपड़ा चेंज करने जाता है, लेकिन फिर कहता है, तुम खुद अपने कपड़े को चेंज करो, मैं तुम्हारे लिए कपड़ा लाता हूँ। जिनशन अपना कपड़ा चेंज करता है, फिर पैंट को शर्ट की तरह पहने जाता है। बाइलैंग आके उसे ठीक से पहना देता है, फिर उसे दवाई पिलाता है, फिर कहता है, मुझे लगता है कि मिशन कंप्लीट हो गया है, सो जाओ, मुझे जाना होगा। फिर नेक्स्ट डे मॉर्निंग जब जिनशन आंखें खोलता है तो देखता है बाइलैंग उसके पास में सो रहा है। जिनशन की तबीयत अभी ठीक है। वो सोते हुए बाइलैंग के चेहरे को अच्छी तरह से देखता है। उसे रात की बातें याद आती है। वो अपना फेस बाइलैंग के फेस के एकदम करीब ले जाता है, जैसे उसे किस करने वाला है। तभी बाइलैंग अपनी आंखें खोलता है और एपिसोड एंड हो जाती है। फिर दिखाया जाता है रात को क्या हुआ था। बाइलैंग कहता है, मुझे जाना होगा। जिनशन कहता है, रुको। बाइलैंग पूछता है, क्या हुआ, क्या तुम ठीक हो? जिनशन उसे लेके सो जाता है और बाइलैंग सोचता है, जब वो फिर से मेरे इतने करीब आया तो उसने मुझे चौंका दिया और वो उठने जाता है। जिनशन उसे और भी करीब खींच लेता है। बाइलैंग सोचता है, क्या उसने ये अवचेतन रूप में किया या फिर पर्पसली? मेरा दिल धड़क रहा है, लेकिन मुझे नहीं पता कि ये सच है या नहीं। क्या तुम्हें मुझसे दूर नहीं रहना चाहिए? तुम्हारा मेरे पास होना अच्छा लगता है, मेरे करीब आने से कुछ भी अच्छा नहीं होगा, लेकिन तुमसे मिलके अच्छा लगा। और वो जिनशन के पास सो जाता है और कहता है, अभी के लिए मैं तुम्हें छोड़ के नहीं जाऊंगा। और यहीं पे एपिसोड 4 फाइनली एंड हो जाती है। तो फिर मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।